नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका अपने चैनल Mathe Star में। आइए एक नया सवाल करते हैं, प्रश्नावली 9.1 क्वेश्चन नंबर 12। तो ये क्वेश्चन नंबर 12 है, एक 7 मीटर ऊंचे भवन के शिखर से एक केबल टावर के शिखर का उन्नयन कोण 60 अंश है और इसके पाद का अवनमन कोण 45 अंश है, तो टावर की ऊंचाई ज्ञात करो। तो देखिए एक मकान है और एक टीवी टावर है, तो क्या होगा कि मकान छोटा होगा, टावर बड़ा होगा। तो हम ये जैसे ये मान के चलते हैं, ये हमारी भूमि है, ठीक है, और भूमि में ये हमारा मकान है और मकान को हम नाम दे देते हैं ए बी। अब यहाँ पर जो है क्या होगा, ये एक टावर होगा और जो टावर है वो टावर इससे जो है ऊंचा होगा। तो यहाँ से इसका उन्नयन कोण देखा जाएगा तो 60 अंश है। तो यहाँ से जब इसका उन्नयन कोण देखा जाता है तो ये 60 अंश है। तो 60 अंश बनाने के लिए यहाँ पे एक क्षैतिज रेखा खींचनी पड़ेगी, तो ये जो उन्नयन कोण बनेगा ये 60 अंश बनेगा। देखिए ये 7 मीटर ऊंचा भवन है, 7 मीटर, 7 मीटर ऊंचा भवन है और ये जो टावर है तो टावर के शिखर का, इसके शिखर से जब देखते हैं तो उन्नयन कोण 60 अंश दिखाई देता है। तो यहाँ से एक क्षैतिज रेखा खींचेंगे तो ये जो कोण बनेगा क्षैतिज रेखा और दृष्टि रेखा के साथ में, तो वो 60 अंश बनेगा। अब क्या है, ये जो 60 अंश बन रहा है, अब देखिए यहाँ से क्षैतिज रेखा है और ये भी भूमि है तो ये भी क्षैतिज रेखा है, तो ये रेखा ये रेखा समांतर है, तो ये 7 मीटर है तो ये भी 7 मीटर होगी, ठीक है। और हम इसका नाम दे देते हैं पी क्यू और इस बिंदु का नाम दे देते हैं आर। अब देखिए यहां से इसके पाद का अवनमन कोण, यहां से इसके पाद को देख रहे हैं, यहां से इसके पाद को देख रहे हैं, तो यहां से ये आंख हो गई, ये वस्तु हो गई, तो आंख और क्षैतिज रेखा आंख पे ये खींची जाएगी, तो ये वाला जो कोण बनेगा वो कितना बनेगा, 45 अंश। तो ये 45 होगा तो ये भी 45 होगा एकांतर कोण से। तो अब हम यहां पर लिखेंगे, <clears throat> क्या लिखेंगे, माना, माना ए बी कोई भवन है, कोई भवन है और जिसकी ऊंचाई 7 मीटर है, जिसकी ऊंचाई 7 मीटर है और पी क्यू हमारा टावर है तथा पी क्यू एक केबल टावर है, केबल टावर है पी और क्यू, और मकान ए बी है तो ए के शिखर के सापेक्ष जो क्षैतिज रेखा है वो ए आर है। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, अब हम लेंगे सबसे पहले हम इस वाले त्रिभुज में ले लेते हैं। तो इस वाले त्रिभुज में लेंगे तो हम जो है इसमें लिखेंगे समकोण त्रिभुज ए बी क्यू में, तो यहाँ लिखेंगे समकोण त्रिभुज ए बी क्यू में, ए बी क्यू जो ए बी क्यू समकोण त्रिभुज है इसमें लेंगे तो इसमें लेंगे टेन पैंतालीस, टेन पैंतालीस अंश बराबर ए बी बट्टे बी क्यू। तो टेन पैंतालीस का मान रखेंगे एक, एक बराबर ए बी का मान सात बट्टे बी क्यू, तो यहाँ से आ जाएगा बी क्यू बराबर सात मीटर, तो ये निकल के आ जाएगा सात मीटर। अब आप देखिए ये सब सात मीटर आ गया और ये भी सात मीटर है। अब हमें ये वाला और निकालना है तो इसको और इसको जोड़ देंगे तो हमारा क्या बन जाएगा, तो हमारा बन जाएगा जो टावर है उसकी ऊंचाई। तो चलिए अब त्रिभुज पी आर ए में लेते हैं। त्रिभुज, तो यहाँ लिखेंगे समकोण त्रिभुज पी आर ए में, समकोण त्रिभुज पी आर ए में लेंगे। देखिए अब पी आर ए में लेंगे तो यहाँ पर लेंगे टेन साठ, टेन साठ बराबर पी आर बटे ए आर। तो टेन साठ की वैल्यू लगाएंगे इसमें, टेन साठ की वैल्यू लगाएंगे अंडर रूट तीन बराबर पी आर हमें निकालना है और ए आर की वैल्यू निकल के आई है। देखिए ए आर जो है, ए आर और बी क्यू बराबर है, तो ए आर की जगह हम बी क्यू रख सकते हैं और बी क्यू की वैल्यू दोबारा से सात रख सकते हैं। तो ये रखेंगे अंडर रूट तीन बराबर पी आर बट्टे सात, इसकी एक मान लेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा पी आर बराबर सात अंडर रूट तीन मीटर। पी आर की वैल्यू इतनी आ चुकी है। अब यहाँ देखिए हमें निकालना क्या है, पी और क्यू का मान। तो पी और क्यू यानी केबल टावर, तो अतः केबल टावर की ऊंचाई केबल टावर की ऊंचाई बराबर पी आर प्लस के आर क्यू, तो सात अंडर रूट तीन प्लस के सात, तो ये आ जाएगा सात कॉमन लेंगे तो बचाएगा अंडर रूट तीन प्लस के वन मीटर। यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो ये था प्रश्न नंबर बारह। तो अच्छा क्वेश्चन है, आप इसे दो तीन बार करिए और इसके टाइप के एक दो एग्जाम्पल भी हैं उन्हें करिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।